आप 수 we wanna और इसी वज़ेसे जितनी भी भाधिय बज़ार में city hai उन्होंने इस segment में अपनी गालियां या तो उतार दी हैं या फिर उतारने जा रही हैं पर उतारने जा रही है figure जोंवku ते इस सेग्मेन में वो कालियां करेंदा पसंद करते हैं जो कि child और adult safety के मामले में अवल हो और साथ ही made in India भी हो और इस segment में दो गाड़िया टॉप पर हैं जिनका नाम आप लोग अच्छे से जानते ही है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ Tata Nexon और Mahindra XUV 3W की Tata Nexon भले ही technology के मामले में अभी एक कदम पीछे हो लेकिन अब Mahindra XUV 3W technology के मामले में आगे बढ़ती जा रही है और साथ ही साथ अब ये गाड़ी connected भी हो गई है जी हाँ Mahindra XUV 3W में अब company ने petrol engine के साथ शामिल कर दिया है automated manual transmission यानि की auto shift gear box और साथ ही साथ company ने इसमें 40 से जादा connected features भी शामिल कर दिया है जिसका हम आपके लिए आज जागरन high tech पर review करने जा रहे हैं और हम इनी दो parameters पर जादा जोड़ देंगे कि ये गाड़ी आपके लिए कितनी खास है Mahindra XUV 3W automatic transmission वाली W8 optional में नया blue sense plus connected technology शामिल की है नई XUV 3W auto shift की कीमत 9,95,000 रुपे एक शोरूम से शुरू होती है जो की W6 variant की है company ने इसकी booking शुरू कर दी है और परवरी से ही आपको delivery मिलना भी शुरू हो जाएगी इसके अलावा electric sunroof function XUV 3W में भी mid variant यानि की W6 से शामिल हो गया है और ये manual और auto shift दोनों ही variant में आपको मिलेगा इन सब चीजों के अलावा company ने गाड़ी में नए color vehicle भी शामिल किये हैं जिसमें dual tone red और dual tone aquamarine W8 optional auto shift variant में शामिल किया गया है और नया galaxy gray W6, W8 और W8 optional के manual variants में शामिल किया गया है दोस्तों महिंदरा XUV 3W जैसे की शुरुवाद में बताया था कि इसमें अब connected features भी शामिल कर दिया हैं जो की company ने नाम दिया है blue sense plus connected technology और इसमें आपको 40 से जादा connected features मिलते हैं जिसमें आपको काफी सारी चीजे मिलती है यानि कि आपको remote vehicle control मिल जाता है साथी location based features मिल जाते हैं vehicle information and alerts मिल जाती है safety and security alerts मिल जाते हैं इन car controls जैसे top features आपको इसमें मिल जाते हैं और phone में आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार कि इसमें आपको एक blue sense जो connecting feature वाली जो technology का जो app है न वो आपको मिलता है और इस app के जरीए आप घर बैठे ही या फिर कहीं पर भी रहकर आप पता लगा सकते हैं कि आपकी गाड़ी कहां है आपकी गाड़ी का current trip क्या चल रहा है, speed क्या चल रही है, fuel range उसकी कितनी है इसके अलावा अगर आपको doubt हो रहा है कि आपकी जो गाड़ी है वो lock नहीं हुई है तो आप घर बैठे भी उसे lock कर सकते हैं इसके अलावा इसमें आपको ignition of doors unlocked, park lamp of, hazard lamp of ये सबी जानकरिया भी मिल जाती हैं और साथ ही आपको tear pressure monitoring system भी आपको अपने इस app में देखने को मिल जाता है इसके अलावा vehicle controls पर अगर आप जाते हैं तो यहां से जैसा कि पहले बताया, doors को lock unlock कर सकते हैं horn and blink को भी आप यहां से control कर सकते हैं, hazard lamp को भी आप यहां से on off कर सकते हैं और साथ ही park lamp को भी आप यहां से off कर सकते हैं इसके अलावा इसी blue sense app में आपको map my india का app भी मिलता है जिसके जरीए आपको अगर कहीं जाना है तो वहां की location आप डालते हैं तो आपको 10 by 10 navigation देखने को मिल जाता है XUV300 में company ने 1.2 liter का turbo petrol engine दिया है जो कि यह manual transmission के साथ तो आता ही था लेकिन अब यह auto shift transmission के साथ भी आता है यह engine 5000 rpm पर 109 bhp की power देता है और साथ ही साथ 2-3,000 rpm पर 200 newton meter का torque भी generate यह करता है यह engine 5-speed auto shift technology के साथ आता है और यह market में सबसे ज़्यादा refined और किफायती auto transmission है जिसे company ने transmission expert Magnity Marily के साथ मिलकर develop हिया है इसी वज़े से यह काफी interesting है क्योंकि इसमें आपको gears change करने का experience tap to switch के through मिलता है जिसकी वज़े से driving का आप अपना एक अलग ही मजा ले सकते हैं इसके अलवा अगर आप इसमें fun to drive का मजा लेना चाहते हैं तो आप manual transmission में इसे चला कर gears को switch कर सकते हैं यानि कि आपको इसे upshift करना है तो manual transmission में tap करके आप इसे upshift करते हैं और downshift easily कर सकते हैं तो आपको यह यहाँ पर काफी ज़्यादा आनन देती है काफी ज़्यादा मजा देती है और यह engine turbo petrol है तो आपको एक चीज और बताना चाहूंगा Tata Nexon में भी आपको turbo engine मिलता है लेकिन उसके मुकाबले जो इस engine की refinement है वो थोड़ी सी ज़्यादा बहतर है और इसे चलाने में आपको ज़्यादा मजा आता है as compared to Tata Nexon इसके अलावा इस गाली की सबसे खास बात यह है कि अगर आपको 0-100 kmph की रफतार भरनी है ना तो भी यह इतना ज़्यादा समय नहीं लगाती है आप कुछ seconds में ही इसमें 0-100 kmph की रफतार हासिल कर सकते हैं हाइवे पर अगर आप लंबी दूरी पर जा रहे हैं तो आप इसली इसे 2-500 kmph पर 100-110 kmph की रफतार इसली क्रूज कर सकते हैं लंबी दूरी की यात्रा पर और यह माइलेज भी आपको काफी बहतरीन देती है आपको 14-15 kmph तक यह इसली माइलेज दे देती है और यह Nexon से जादा माइलेज आपको ओवियसली देती ही है एक्सवी 3W का आटो शिफ्ट जो ट्रांस्मीशन है अगर आप इसे आटो में चलाते हैं तो इसमें आपको 5-speed आटो ट्रांस्मीशन मिलता है जिबकि अगर आप इसे मैनुवल मोड पर चलाते हैं तो आपको 6 गेर्स मिल जात आटो शिफ्ट ट्रांस्मीशन में सबसे खास बात यह है कि इसमें क्रीप फंक्शन भी मिलता है जैसे कि अगर आप ट्रैफिक में फसे हुए हैं और आपको एक्सलेटर पैडल पर पैर भी नहीं रखना है तो भी ये गाड़ी मात्र 7-8 kmph की रफ्तार पर इसली ये क्रीप होने लगती है जिसके चलते आपको कोई परिशानी नहीं होती है effortless driving का एसास आपको proper इस गाड़ी से मिलता ही है और जैसा कि बता है कि CVT transmission जैसा तो इसका gear shift smooth नहीं है लेकिन जितने भी AMT transmission है ना उनके मुकाबले देखा जाए तो ये अब तक का मुझे सबसे best auto shift transmission लगा है auto shift transmission के साथ सबसे खास बात यह है इसके creep function में अगर आपका दरवाजा खुला है और आप manual mode या फिर auto mode पर भी है तो creep function काम करना बिल्कुल बंद कर देता है क्योंकि safety के लिहास से अच्छा भी है आपके लिए भी और हमारे लिए भी और साथ ही इस में गाड़ी में आपको इसमें पंची फील के लिए यानि कि आपको ओटेंगी करनी है तो आपको इसमें kick down shift भी मिलता है जैसे ही आप पैडल पर पंजा रखते है ना वैसे यह गाड़ी एकदम से तेस्तरार रूप अपना दिखाने लगते है और आप इसली किसी भी गाड़ी को बहुत ज़्याद स्पोर्ट्स कार तो नहीं लेकिन हाइवे पर आप नॉर्मली गाड़ियों को ओवर्टेक कर सकते हैं महिंद्रा एक्सुवी 3W के पेट्रोल एंजिन के साथ कंपरीन है और तो शिफ्ट ट्रांस्मिशन और साथ ही जो कनेक्टेट फीचर्स शामिल किये हैं उन्स अभी के चलते यह गाड़ी अब पूरी तरह फीचर्स पैग्ड है सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट एक्सुवी सेग्म और जो हाल ही में लॉंच हुई है ना निसान की मेगनाइट और जो लॉंच होने वाली है रेनो की काईगर उन सभी गाडियों से भी इस गाड़ी का कड़ा मुकाबला है तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ ही अपने उन झाल